हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल easemyinvestment में। फ्रेंड्स, मार्केट में हर वो स्टॉक जिन्होंने जबरदस्त रिटर्न 2021-22 में दिए हैं, वहां पर पिछले एक साल से बड़ी करेक्शन देखने को मिल रही है। ऐसे ही एक स्टॉक ANGEL ONE की हम बात करने वाले हैं। ये स्टॉक भी अपने हाई से 50% की करेक्शन दिखा चुका है और आईपीओ प्राइस से जो है लिस्ट होने के बाद अगले एक डेढ़ साल में लगभग छह गुने से ज्यादा के रिटर्न इस स्टॉक ने दिए थे। स्टॉक के रिजल्ट्स भी बहुत बढ़िया पिछले चार पांच क्वार्टर में आए हैं और मल्टीफोल्ड जंप इनके revenue, profitability, client base, active client सब में देखने को मिला है। टेक्नोलॉजी में हेविली कंपनी ने इन्वेस्ट किया है और जो है एंजल एक ऐसा ब्रोकर है जो पुराना ट्रेडिशनल ब्रोकर था और जिसने न्यू एज ब्रोकरेज ब्रोकर्स को जबरदस्त जो है कंपटीशन दिया है। जीरोधा, अपस्टॉक जैसे सेटल्ड वेल जो नए जमाने के ब्रोकर ब्रोकरेज हाउस है उनको जबरदस्त टक्कर ANGEL ONE ने दिया और बड़ा क्लाइंट बेस वहां पे एक्वायर किया है, वो इनके रिजल्ट्स में भी रिफ्लेक्ट किया है और उसके बाद में स्टॉक के जो है प्राइस में भी जो है जबरदस्त तरीके का जंप देखने को मिला। बट ये स्टॉक भी अपने हाई से पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस परसेंट करेक्ट हो चुका है। तो क्या अब टाइम आ चुका है कि यहाँ पे हम खरीदारी या एवरेजिंग करें? फ्रेंड्स, अगर आप easemyinvestment पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, हमें Insta पे, twitter पे फॉलो करना ना भूलिए। फ्रेंड्स, 1111 इसकी सीएमपी है, बयानवे सौ करोड़ की मार्केट कैपिटल है। एक समय पे ये स्टॉक साढ़े उन्नीस सौ रुपए के आसपास था, यानी कि मोटा मोटा पैंतालीस छियालीस परसेंट वहां से करेक्ट हो चुका है। सितंबर 2020 में आईपीओ आया था तीन सौ छह रुपए पे, कुछ खासा रिव्यूज आईपीओ को नहीं मिले थे और आईपीओ डिस्काउंट पे लिस्ट हुआ था। बट उसके बाद जो उन्होंने गियर चेंज किया, फ्रेंड्स यहां मैं सिर्फ प्राइस मूवमेंट की बात नहीं कर रहा हूं, कंपनी ने भी गियर चेंज किया। इन्होंने जो अपनी ANGEL ONE के नाम से ऐप लॉन्च करी वो जबरदस्त थी, वो बिल्कुल इन लाइन विद कंपटीशन थी जीरोधा और अपस्टॉक के। जबरदस्त क्लाइंट बेस इनका आज के डेट में है और जो है मल्टीफोल्ड जंप जंप इनके रिजल्ट्स में देखने को मिला। दिसंबर क्वार्टर में भी इटसेल्फ कंपनी के रिजल्ट बहुत बढ़िया आए थे और कंपनी लगातार पिछले चार क्वार्टर से मल्टीफोल्ड जो है वाई ऑन वाई बेसिस पे जो है रिजल्ट में जंप देखने को मिल रहा है। दो सौ अट्ठाईस करोड़ का प्रॉफिट दिसंबर में, दो सौ चौदह करोड़ का सितंबर में, एक सौ बयासी करोड़ जून में, जबकि अगर आप जून दो हज़ार बीस से कंपेयर करोगे तो सैंतालीस करोड़ का प्रॉफिट था। इसका रीजन कहीं ना कहीं ये था कि जिस तरह से पिछले दो साल में डीमैट अकाउंट खुलवाने वालों की लाइन लगी है, उसमें से एक बड़ा चंक जो है ANGEL ONE ने एक्वायर किया है, जो इनका सबसे बड़ा अचीवमेंट था, जिसकी वजह से स्टॉक में बड़ी जंप देखने को मिली। तीसरा लार्जेस्ट ब्रोकर है फ्रेंड्स जो है ANGEL ONE आज के डेट में। इनके पास में जो है 11.6% मार्केट शेयर है इंडियन डीमैट अकाउंट्स का, 12.2 मिलियन इनका टोटल क्लाइंट बेस है, लगभग 1.25 सीआर, और 42 लाख के आसपास जो है इनका एक्टिव क्लाइंट बेस है। 12% जो है एनएससी के एक्टिव क्लाइंट बेस में इनका मार्केट शेयर है।
तो जो है काफ़ी ज़बरदस्त ग्रोथ पिछले तीन साल में यहाँ पर देखने को मिली है। डिजिटल इन्वेस्टमेंट में इन्होंने ज़बरदस्त इन्वेस्टमेंट किया है टेक्नोलॉजी में, और वहाँ जो पेनिट्रेशन बढ़ रहा है उसका ज़बरदस्त बेनिफिट ANGEL ONE को मिला है। वैल्यूएशन फ्रेंड्स एक हज़ार रुपये के आसपास, ग्यारह सौ रुपये के आसपास बहुत सस्ते हैं। हालांकि वॉल्यूम स्टॉक मार्केट में गिर रही है तो मैं टीटीएम बेसिस की बात नहीं करूंगा, फिर भी मैं देखूं तो अगर रीजनेबल नब्बे रुपये के आसपास का ईपीएस ये टीटीएम बेसिस पे तो सौ रुपये के आसपास का ईपीएस क्लॉक करेगी, बट मैं थोड़ा मानता हूं कि अगर आने वाले टाइम में रिजल्ट्स में थोड़ा दबाव देखने को मिलेगा, 85-90 रुपीज़ के आसपास का ईपीएस भी आता है, तो फिलहाल ये बारह तेरह के पीई पे ट्रेड कर रहा है, जो वैल्यूएशन बहुत रीजनेबल है। फ्रेंड्स, जो मार्केट इस टाइम डीमैट अकाउंट ओपनिंग की है वो है बहुत बड़ी। एक तो यंग जनरेशन का क्रेज जो है स्टॉक मार्केट को लेके वो पीक पर है और वो आने वाले टाइम में बढ़ेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। जिस तरह से जो है इंटरनेट का रेवोल्यूशन हो रहा है, जिस तरह से ऐप बेस्ड ट्रेडिंग अब आ गई है, हर तरीके से आपके फिंगर टिप पर है, तो ये बिजनेस तो बढ़ना है। इंडिया में टोटल पैन होल्डर लगभग 60 करोड़ के आसपास है। डीमैट अकाउंट जो है ग्यारह साढ़े ग्यारह करोड़ के आसपास है, दिसंबर का डेटा है ये। और एनएससी के एक्टिव क्लाइंट जो है 35 मिलियन यानी साढ़े तीन करोड़ के आसपास है। काफी बड़े जो डीमैट अकाउंट्स पुराने जमाने के हैं वो ट्रेडिशनल ब्रोकर्स के पास खुले हुए हैं, वो भी कहीं ना कहीं अब न्यू एज ब्रोकर जो अच्छा जो है ऐप बेस्ड फैसिलिटीज दे रहे हैं वहां पर मूव कर रहे हैं। तो इस तरह की कंपनीज के पास में एक नई भी बहुत बड़ी मार्केट है आने वाले टाइम में। डीमैट अकाउंट पिछले तीन साल में इतने डीमैट अकाउंट खुल गए हैं जितना पिछले पचास साल में नहीं खुले थे, और ये संख्या आने वाले समय में और बढ़ेगी। डीमैट पेनिट्रेशन इंडिया में अभी बहुत कम है, तो ये हम सीडीएसएल के शेयर का जब रिव्यू कर रहे थे तब भी हम बात कर रहे थे। तो ये मार्केट तो बहुत बड़ी है, बट कुछ चैलेंजेस इस मार्केट में है, उसके बारे में बात करते हैं। पहले तो कंपटीशन का। फ्रेंड्स, आपको याद होगा जो स्टॉक मार्केट में नए हैं कि पहले brokerage point zero point three zero, zero point zero three minimum brokerage हुआ करती थी, इंटरडे के लिए अलग, डिलीवरी के लिए अलग, काफ़ी हैवी चार्जेस थे, ट्रेडिंग बहुत महंगी थी। तो अब देखिए आपकी फ्लैट ब्रोकरेज आ गई है और किस तरह का कंपटीशन यहाँ पर बढ़ रहा है। और सबसे बड़ी बात खाली प्राइसिंग की बात नहीं है, नए नए ब्रोकर्स आ रहे हैं। जीरोधा ने बड़ा मार्केट शेयर कैप्चर किया हुआ है, एलाइस ब्लू, अपस्टॉक और नई नई कंपनीज यहाँ पे आ रही हैं। जो ट्रेडिशनल ब्रोकर थे वो जो है लगातार डिजिटल टेक्नोलॉजी में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, डिस्काउंट ब्रोकरिंग ब्रोकिंग दे रहे हैं, डिस्काउंट ब्रोकरेज में ही ANGEL ONE ने जो है इतना पेनिट्रेशन किया है। तो पेटीएम मनी आप देखिए कुछ ही टाइम में दसवें नंबर पे आ गया है और ब्रोकरेज उसने और सस्ती करी है। तो ये चलता रहेगा, इस फील्ड में नए नए स्टार्टअप आते रहेंगे क्योंकि ये ग्रोइंग फील्ड है। तो ऐसे में बहुत स्कैटर्ड मार्केट ये हो गई है और आने वाले टाइम में मार्जिन और ग्रोथ दोनों पे असर उसका देखने को मिल सकता है।
दूसरी चीज़, जिस तरह की मार्केट की सबड्यूड ग्रोथ रही है, मार्केट में परफॉर्मेंस रही है पिछले एक साल में, मार्केट्स का साइक्लिकल मूव होता है और ये करेक्शन कंसोलिडेशन आपको देखने को मिलेगा। मैं मार्केट में 2008 के आसपास से हूँ और मार्केट के कई साइकिल्स को मैंने देखा है। हालांकि इस बार का साइकिल सबसे बड़ा था, इस बार जो डीमैट अकाउंट खुले हैं वो बहुत ज़्यादा थे, पर काफ़ी लोग ऐसे हैं जिन्होंने लाइन में लग लग के पहले डीमैट अकाउंट खुलवाए हैं और आज वो उसको यूज़ नहीं करते हैं, यानी मार्केट से लॉस लेके बाहर निकल गए हैं। तो नंबर ऑफ डीमैट अकाउंट्स तो बढ़ेंगे, बट जो वॉल्यूम का साइकिल है वो अभी हाई पे चल रहा है। जैसे जैसे मार्केट की परफॉर्मेंस घट रही है, काफ़ी लोग मार्केट से दूर जा रहे हैं, ट्रेड की वॉल्यूम उतनी नहीं है, और जबकि इनका जो पूरा जो जब आप वॉल्यूम बढ़ेगी मार्केट की तो ही इनकी जो है फीस आएगी, ब्रोकरेज आएगी और वहीं पे इनकी कमाई होती है। न्यू डीमैट अकाउंट खोलने का भी जो मोमेंटम है अगले 2-3 साल में, वो वैसे लॉन्ग टर्म ग्रोथ आउटलुक बहुत पॉजिटिव है, बट शॉर्ट टर्म की बात करूं तो वो उतना नहीं होगा जो पिछले 2 साल में देखने को मिला है। तो ये चैलेंजेस यहाँ पर अनडाउटेडली हैं। मैं फ्यूचर आउटलुक की फ्रेंड्स बात करता हूं, अगर जो ANGEL ONE में इन्वेस्टर हैं ऑलरेडी, जिन्होंने आईपीओ के प्राइस नीचे से ले रखा है, ऊपर के रेट पे फंसे हैं, वो थोड़ी बहुत क्वांटिटी अगर एवरेजिंग करते हैं तो मैं आपको एक बात बताता हूं कि मुझे नहीं लगता है यहाँ बॉटम बन गया, मुझे लगता है ये स्टॉक 3 डिजिट में जाएगा यहाँ से, क्योंकि आने वाले 4-5 क्वार्टर टफ रहेंगे इन कंपनीज के लिए और यहाँ पर जो है आपको वॉल्यूम में भी गिरावट देखने को मिलेगी, उसका इंपैक्ट रिजल्ट पर भी देखने को मिलेगा। मेरा मानना फ्रेंड्स ये अगर आप नीचे के रेट से फंसे हुए हैं और आप 2-3-4 साल होल्ड करते हैं तो यहाँ से तो ये स्टॉक बेटरली परफॉर्म करेगा, बट अगर आप स्टॉक मार्केट की ग्रोथ पे बैट करना चाह रहे हैं और इस पेनिट्रेशन जो आपको लगता है बहुत कम है और आने वाले टाइम में बहुत बढ़ेगा, जो काफ़ी रिसर्च भी कहती है और नेक्ड आई से भी आप देखते हो, अगर थोड़ी भी रिसर्च आपने करी है तो ऑब्वियसली जो है इस सेक्टर में अनलिमिटेड ग्रोथ है। मेरा मानना है इस ग्रोथ को किसी जो है ब्रोकरेज कंपनी को ना खरीद के आप सीडीएसएल के शेयर को खरीद के, वहां जो है अपॉर्चुनिटी ज्यादा बड़ी है। वो स्टॉक भी 1700 का हाई बना के 980 के आसपास चल रहा है, उसमें पूरा पोटेंशियल है कि वो 3 साल में अपना प्रीवियस हाई क्रॉस करके न्यू लाइफ टाइम हाइज बनाए। बट मैं ANGEL ONE की बात करूं फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छा वेल सेटल्ड है, ग्रोथ का बेनिफिट यहाँ पर मिलेगा। मेरा मानना है कि शॉर्ट टर्म में थोड़ा सा नेगेटिव रह सकता है, करेक्शन थोड़ी और गहरा सकती है, हो सकता है स्टॉक थोड़ा और नीचे जाए 1000 रुपए के नीचे, पर जो नीचे के रेट से लेकर बैठे हुए हैं they can continue to hold. Stock किसी भी लिहाज से खराब नहीं है। बट मैं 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 सिर्फ सीडीएसएल ये कह रहा था कि अगर आप अगले 5-7 साल के लिए एक बाय एंड फॉरगेट वाली कैटेगरी का स्टॉक चाहते हो, that is into the same space, तो वो सीडीएसएल है। बट अगर सीडीएसएल आपके पास ऑलरेडी है और एंजल आपने रखा हुआ है तो मैं मेरा मानना है फ्रेंड्स कि यहाँ पर करेक्शन के साथ आप थोड़ा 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 खरीद लीजिए और व्यू एटलीस्ट 3 साल का रखिए। जिस तरह की वॉल्यूम मार्केट में पिछले 2 साल में थी, ऐसी वॉल्यूम आपको फिर एक डेढ़ साल बाद देखने को मिलेगी जब मार्केट में बड़ी तेजी आएगी दोबारा। ये साइक्लिकल मूव चलता रहेगा और डीमैट अकाउंट की संख्या अल्टीमेटली यहाँ से तीन अगले 3 साल में डबल होने का पोटेंशियल रखती है 3-4 साल में।
तो ये बहुत ग्रोइंग इंडस्ट्री है। इसमें नंबर वन पे हमेशा सीडीएसएल ही मेरी चॉइस रहेगी। एनएससी का शेयर लिस्टेड नहीं है, अदरवाइज मैं एनएससी ही नंबर वन पे रखता। पर ANGEL ONE किसी भी लिहाज से खराब नहीं है, शॉर्ट टर्म में थोड़ा पेन मिल सकता है, बट अगर आप तीन साल का व्यू रखते हैं तो इस स्टॉक में यहाँ से अच्छी खासी ग्रोथ आपको देखने को मिल सकती है। फर्दर कोई क्वेरी हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। वीडियो पसंद आई है लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। आपके अपने यूट्यूब चैनल easemyinvestment को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.